लेन कट करने के मामले में हमारे देश में सबसे आगे स्कूटी और बाइक वाले रहते हैं यह सड़क पर इस तरह से चलते हैं कि जैसा सड़क पर कोई गाड़ी चली ना रही हो और जहां जब मौका मिले गाड़ी सीधा काटते हुए निकल जाते हैं और यही चीज का यह एक्सेंट का रीजन बनते हमने देखा है इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि अपनी इनिसेंस प्रूफ करने के लिए आप कार में डैस्ट केम ज़रूर लगवाए और इनको बचाते हुए खुद एक्सेंट में वाल ना हो इसलिए कंट्रोल स्वीड में गाड़ी चला है मिस्टर मदू सुदन ने हमारे एमेल पर एक ऐसा ही एक्सेंट शेयर किया था जहां साथ दिखा जा सकता है कि वो अपनी लेन में चलते नजर आता है और साइट से एक स्कूर्टी राइडर रास्ता कट करते हुए आगे निकलने की सोचता है पर स्कूर्टी को थोड़ा राइट मोरता है और फिर गाड़ी से स्कूर्टी का एक्सेंट हो जाता है या स्कूर्टी ड्राइव को शायद पता था कि गलती खुद उसकी है और गाड़ी में कैमरा भी लगा हुआ है इसलिए बिना कुछ बोले वो हो यहां से आगे बढ़ जाता है आगे आप वो डैश केम फोड़ेश देख सकते हैं तो और ने देखा यहां किस तरह से एक्सेंट हुआ जैस्क बुटी बाला खुद अपनी गलती के वैसे एक्सेंट में इन्वावल हुआ और अगर यहां गाड़ी स्पीड में होती तो मेजर इंजिरी भी आने के चांसे थे पुटी वाले को अगर यहां इंजिरी आ जाती तो सब गलती शायद गाड़ी वाले की बताते हैं इसलिए यहां डैश केंप पूटी एक कांग की चीज है जो कम से काओं आपको गलत लिजाम लगने से बचा सकती है और इस तरह के बाइक वाले ऐसे लोग होते हैं जिनने ना खुद की जान की परवा होती है इसलिए कभी भी हेलमेट के इस्तमाल नहीं करते हैं नहीं दूसरे की जान की परवा होती है और इस तरह से यह गाड़ी चलाते हैं आपका इस वीडियो के बादे में क्या सोचना है कमेंट से होता है येगा चलता हूं मैं मिलूँ आपसे जल्दी एक ने वीडियो के साथ तिल दे टाइम दिसमी साइनिंग